आज मैं आपको बकरे के पाई बनाने का तरीका समझाऊंगी किस तरह मज़ेदार और जाइकेदार जो है वो पाई बनाये जाते हैं लेकिन इसके पहले आपने हमेशा की तरह मेरी वीजिए को लाइक करने हैं इतने हमेरे फैंली के सब SJC और जिन्हों ने मेरे चैनल सU्टर्ण के कि किया वो प्लीज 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 मेरे चैनल सॉस्क्राब कर enjoys ताकि आप मेरी वीडियो को सबसे पहले देख सकें चलिए मैं आप बटाती हूं कि पाए बनाने के लिए हमें कौन से मसालियो और अज़ाज जो है दरकार है इसके लिए आप देख सकते हैं कि मैंने एक बरतन में आठ बकरे के पाए ले लिया और उसको कट करवा लिया अच्छा आप इसको कुछ से लेकर भी साफ कर सकते हैं वैसे मैंने मार्केट से ऐसे ही लिएहां यह साफ बने बनाए पाये होता हे इसके साथ मैंने ये पांच느-छे दर्म्यानी साइस की प्याज लिया है जिसको हमने यह लच्छेदर कटकर लिया चार से पांच साबस सब्स मिर्च, एक चमच हल्दी, चार चमच सुर्फ मिर्च के वैसे आप अपनी जरूरत के मताबिक इस्तमाल कीजिएगा, दो चमच नमक, नमक हस्पे जाइका, एक चमच के करीब साबत गरमसाला, आप चाहें तो पीसा हुआ इसकामाल कर सकते हैं, लेकिन अभी मैं साबट डालू ही, एंट पर गानिफ करने के लिए हलका समय चुपती भार, पीसा हुआ गरमसाला इसकामाल करनी, और इसके साथ साब धनिया, पिसा हुआ, एक खाने का चमच, और ये तीन चमच अद्रफ लसन का पेस्ट, चलिए अब देखते हैं किसको बनाते कैसे हैं, आप ये देखें, इसको मैं करते हूं साइड पर, ये सबसे पहले हैं, मैंने जो pressure cooker है, वह आगे से ज़्यादा बर लिये, तकरीबन हे हाफ pressure cooker है, इसको मैंने पानी से बर लिया, अब में इसके अनदर जो है, ये साब़ causal ऐड करूगी, ये मैंने पानी दालने के बाद इसके इंदर पाई ऐड कर दीना, इसके बादी है, इस खल्दी, सुका दन्या पिछा हो, नमक, सुर्ख मिल्च, गरम साला, और आफर में हम ये अधर लस्टन का पेस्ट आपके। अब मैं इसको बंद करके इसमिल्ला रख्मानी रगीम, यह मैंने बंद करती है, आप मैं इसको वेड बढ़ाओंगी, चलिए अब हम इसको चूले पर पकने के लिए रखते हैं, यह देखेंगी, इसको आप हमने पकने के लिए चूले पर रख दिया है, तकरीबन हम इसे 20-30 म तक पकने देंगे, और उसके बाद हम खोल का चेक करेंगे कि पाए गले हैं या नहीं, आप इसका पानी कुशक करते हैं, पावे क्यूंके जाल चुके हैं, अब पानी कुशक होने के बाद हम इसमें आयल डाल कर इसको बूलेंगे, खुब अच्छी तरह, पानी कुशक हो च आप पानी के लिएज कंप मैंने आयल का इसमें डाला है, क्योंके पाए उने भी काफी डोगन्स हो रहा है, अब मैं इसको लूंती ही जाओंगे, ये देख्चाह मैंने इसकरे ग्खरी मिट जूएंगे, लेकर उसको एक लंबा कट लगाया और उसके एक बार आप फिर एक और कट लगा ले इस तरह से आपने सारी मिर्चों को जो है वो सेंडर से कट करते जाने यह मैं इसलिए करीं त्यूंकि इससे जो मिर्चों का जाइता है वो बरकरा रहेगा और बहुत अच्छा टेस्ट आता है इसका सालन में इस तरह फ़ली की तरह यह चाहर है इस तरह अब इसी तरह आपने सारी मिर्चों काट लेनी और अब में इसको खंडिया में डालू अब इसको सालन में एग करेंगे और इसको साफसर ढूंते जाएके जब तक रिच्छे से बीना चोड़े है जब यह अब इसमें घजबे जरूरत पानी शामित करके शोरबा त्याद कर लेंगे और इसको सालन को डिशाओ कर लिया है अगर हमारी यह रेस्पी पसंद आई हो तो इसको कमेंट करें और यह ची तरह मौन चुका है आप इसमें पहले आप बाद बगाओं कि हमने एक न्यू चैनल इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मजूद है और वीडियो के लास पर भी आपके लिंक देख सकते हैं इसको भी यसी तरह स्पोर्ट करें इस तरह आपने हमारे पानी डाल जाओं किया थैक्यू अलाँ आम ऐसे दस मिट तक पकाऊंगी और इसके बाद मैं इसे उताड़ मू सालन को मैंने डिश आउट कर लिया है उमीद करती हूं कि आपको हमेशे की तरह हमारी ये रेस्पी पसांद आई होगी अगर हमारी ये रेस्पी आपको पसांद आई हो तो फ्रेंज और फैमली में शेयर करें जाने से पहले आपको एक इंपॉर्टन बात बताना चाहते हू कि हमने राना अदील एमत के नाम से एक न्यू वी लॉगिंग चैनल स्टार्ट किया है इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मजूद है और वीडियो के लास्ट में भी आप ये लिंक देख सकते हैं जिस तरह आपने हमारे बाकी तमाम चैनल को स्पोर्ट किया उसी तरह हमारे इस चैनल को भी स्पोर्ट करें थैंक यू अला अफिस